मैं प्रियक्का अगरवान, Holy Children Public School and Hostel में पढ़ने वाले सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत कहती हूँ अक्छा चे विशय हिंदी, जिसमें बच्चों आपकी पाठी उस तक है कार्दी के आज हम सब हसना भी एक तला इस चैप्टर को पढ़ेंगे चैप्टर है त्री आए उससे पहले मैं आपको एक बात बताओं हमारे स्कूल चैनल Holy Children Public School and Hostel को लाइक एंड सब्सक्राइब करना न भूलें जिससे कोई भी एक्साइटिंग इंफोमिशन आप तक कहोंच है चलिए बच्चों आगे शुरू करते हैं हसना भी एक कला ये आपके पार्ट में ये इसका वर्णन है कि मनुष्य के पास हसने की जो कला है वो अन किसी के पास नहीं है न जानवरों के पास है न और किसी पसुपक्षियों के पास है लेकिन मनुष्य इस कला को कभी-कभी अपने मानसिक तनाव में भूल जाता है जिसका परिनाम वो न जाने कितने औसादों से घिर जाता है मनुष्य एक समाजिक प्राणी है, समाज में रहता है, बोलते, बात करते, अपनी हसी, खुशी को प्रदर्शिक करता है हसी आजकर मनुष्यों को जादा तर दूसरों की गलतियों को देखकर जादा आता है क्योंकि हम दूसरों की गलतियां दिखाकर अपने आप प्रशन हो जाते है जैसे जैसे मनुष्य आगे जैसे छोटा बच्चा है, वो जब जन्म लेता है तो रोता है लेकिन धीरे-धीरे उसके अपने माता-पिता से बोलते, बात करते, खेलते वह भी धीरे-धीरे हसने और मुस्कुरानी लगता है कहते हैं कि जो बेक्टी बहुत हसोर होते हैं और जो कम हसने वाले बेक्टी होते हैं उनके साथ रहने से उन्हें भी हसने की आदत पड़ जाती है और आज डाक्टरों का कहना है कि खुल कर हसने से फेफड़े साफ हो जाते हैं दिमाग का तनाव कम होता है और स्वास्त अच्छा बना रहता है इसलिए कम से कम एक बार दिन में चरूर दिल खोल कर हसना चाहिए इससे सांस के सवी अंगों का ब्यायाम हो जाता है और आज कर मानसिक तनाव को दूर करने के लिए हमारे टीवी चैनल पर ऐसे कारिकरम चलाए जा रहे हैं जिससे हमारा तनाव कम हो सके और हम को हसें तो बच्चों आज के लिए इतना ही लेकिन इसमें आपके हसना भी एक कला इसमें आपके शब्दार और एक्सरसाइज दिये हुए हैं जो आप बुक में भी कंप्रीट करेंगे और नोट बुक में भी कंप्रीट करेंगे तो यही आपका होंबख है धन्यवाद गर में रहें सुरक्षित रहें